देखिए ये जल गया है, जो कि बहुत ही अच्छा रोशनी मिलता है, इसमें कुछ भी दिक्कत नहीं है। देख सकते हैं जो हमने इसको चेंज करके दिखा दिया बहुत ही आसान तरीके से। देखिए इस तरह से how to change LED headlight bulb.
Hi guys
तो देख सकते हैं इस headlight का जो बल्ब है इसको किस तरह से हम इसको चेंज करेंगे, जो कि देख सकते हैं इसका दिखाया हूं उसको आप देख लीजिएगा।
आसान तरीका जो मैंने चेंज करने।
अगर हमारा वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी गलती मत कीजिएगा, स्किप करोगे तो आप कुछ सीख नहीं पाओगे। देखिए ये जो आपको बल्ब जो है इसको मैं चेंज करके आपको आराम से दिखाऊंगा कि इस तरह से आप किस तरह से बिना कोई टेंशन बिना कोई बेझिझक के इसको चेंज कर सकेंगे। देखिए अपने घर पे भी कर पाएंगे। देखिए इस तरह का जो headlight जो बल्ब होता है इसका जो टॉर्च का देख सकते हैं इस तरह से, तो इसको किस तरह से हम चेंज करेंगे। देखिए ये जो इसको बटन दिया हुआ है इसमें देख सकते हैं, यहाँ पे हम प्रेस करेंगे तो ये जलता नहीं है, देख सकते हैं। इस तरह से करेंगे फिर भी जलता नहीं है, देख सकते हैं। या कुछ भी प्रॉब्लम हो गया है इसको आपको चेंज करना चाहते हैं तो इसको आसानी से चेंज कर पाएंगे, जो कि हमारा वीडियो देख लेना दोस्तों। अगर हमारा वीडियो कहीं से आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को दबा दीजिएगा। देखिए अगर चलिए मैं आपको दिखाता हूँ कि इस तरह को किस तरह से चेंज करना है। तो चेंज करने के लिए सबसे पहले मैं देखिए इसको क्या करता हूँ कि यहाँ पे आपका ओपन करना पड़ेगा। देख सकते हैं यहाँ पे ओपन कर लेंगे पहले इसका। देखिए यहाँ पे ओपन करने का है, पर यहाँ पे नहीं, हमें headlight को चेंज करना है। इसका headlight जो बल्ब है इसको पूरा हमें चेंज करना पड़ेगा। तो इसको चेंज करने के लिए क्या करना होगा, हमें इसको खोलना पड़ेगा। तो खोलने के लिए देखिए इस साइड हम ऐसा पकड़ लेते हैं और दूसरे साइड से देखिए यहाँ से हम इसको घुमाएंगे। देखिए रिवर्स में घुमाएंगे इस तरह से। देखिए जब इसको रिवर्स में इस तरह से घुमाने लगेंगे तो ये खुल जाएगा हमारा। देख सकते हैं ये ऐसा खुल रहा है, जो कि देखने के बाद देखिए ये हमारा खुल चुका है। तो देखिए इसमें खुलने के बाद में क्या है, इसको हमें चेंज करना है। तो देखिए इसमें हमारा कनेक्शन कहाँ पे है, देखिए दो ही कनेक्शन है और इसमें देखिए ये जो बल्ब है इसको हमें चेंज करना है। तो देखिए इसको चेंज करने के लिए हमें क्या करना होगा, इसमें हमें सोल्डर की ज़रूरत पड़ेगी। देखिए जो इसको हम इस वायर को डिस्कनेक्ट करेंगे, देखिए इस वायर को हमें डिस्कनेक्ट करना पड़ेगा ताकि इसको देखिए इसको डिस्कनेक्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहले देखिए हम इस वायर को डिस्कनेक्ट करते हैं, देखिए इस तरह से। तो देखिए इस तरह से डिस्कनेक्ट कर दिए। तो देखिए डिस्कनेक्ट करने के बाद में क्या है, इसको हम चेंज कर देंगे। देखिए इसके जगह पे हम दूसरा बल्ब लगा लेंगे इसके जगह पे। देखिए जो इस तरह का जब फॉल्ट मिल जाता है आपको, जब चेंज करने का टाइम आता है, जब किसी को पता नहीं चलता है कि इसमें किस तरह से चेंज करेंगे। ये चेंज करने का देखिए आप घर पे भी कर सकते हैं, बहुत ही आसान तरीके से। देखिए कोई इसमें झंझट वाला काम नहीं है, देख सकते हैं। तो मैंने इस ये वाला को साइड में रख देता हूँ देखिए, और मैं एक दूसरा नया वाला ले लेता हूँ। देखिए इस तरह का, देखिए इस तरह का जो नया वाला लेने के बाद में क्या करना है, इसको फिर से जैसा है उसी तरह से इसको कनेक्शन कर देंगे हम। जिस तरह से इसमें कनेक्शन दिया हुआ था उसी तरह से इसमें कनेक्शन हम करेंगे। तो देखिए इसको कनेक्शन करने के लिए सिंपल सा प्रोसेस है। देखिए यहाँ पे एक कनेक्शन दिया है, यहाँ पे कनेक्शन है, यहाँ पे भी कनेक्शन है। देखिए तो किसी एक का माइनस है, किसी एक का प्लस है, देख सकते हैं इस तरह से माइनस प्लस करके इसमें लगा देंगे हम। तो देखिए इसमें हमारा कौन सा माइनस प्लस है, तो देखिए इसमें भी हमारा माइनस प्लस दिया हुआ है, देख सकते हैं यहाँ पे हमारा माइनस प्लस, देख सकते हैं यहाँ पे ये माइनस दिखा हुआ है, यहाँ पे एस लिखा हुआ है शॉर्ट, और देखिए ये है डब्ल्यू। तो देखिए हम माइनस इसमें देंगे और इस साइड में भी कनेक्शन करें करेंगे तो भी चलेगा, हमारा इस साइड में भी कनेक्शन करेंगे तो भी हमारा जलेगा, जो कि फेस को इस साइड में भी कर सकते हैं और इसमें भी कर सकते हैं। थोड़ा सा इसमें ए, क्या होता है कि इसमें इसमें जब कनेक्शन करेंगे तो क्या होगा, एक बार आपका थोड़ा सा कम जलेगा, एक बार आपका इस साइड में रहेगा या इस साइड में रहेगा, किसी भी तरह एक साइड करोगे तो क्या है थोड़ा सा आपका ज़्यादा जलेगा। तो दोनों में अंतर यही है बस, और इसमें कुछ फ़र्क नहीं है। तो देखिए आपका यहाँ पे हम कनेक्शन कर देंगे एक वायर को यहाँ पे और एक वायर को यहाँ पे कनेक्शन कर देंगे। तो कनेक्शन करने के लिए देखिए हम इसको इस जगह पे रख लेते हैं और देखिए इसको मैं कनेक्शन कर दे रहा हूँ इस तरह से। तो देखिए मैंने माइनस को देखिए इसमें दो वायर निकला हुआ है, एक रेड कलर का वायर है और एक ब्लैक कलर का वायर है, देख सकते हैं। तो ब्लैक वायर को हम माइनस पे पहले सोल्डिंग कर देते हैं ऐसा करके। देखिए इसका वायर जो छोटा है इसलिए थोड़ा इसको, तो देखिए यहाँ सोल्डिंग कर दिए माइनस को माइनस में, और देखिए इसको कहाँ सोल्ड करना है, इसमें देखिए आपको दोनों में किसी एक को भी कहीं पे भी सोल्ड कर सकते हैं। देखिए माइनस को यहाँ पे सोल्ड किए हैं, देखिए यहाँ पे भी कर सकते हैं, हम यहाँ पे भी कर सकते हैं। जैसा कि मैंने इसको दिखाया पॉइंट, देखिए इस पॉइंट पे भी हम सोल्डिंग कर सकते हैं, इस पॉइंट पे भी सोल्डिंग कर सकते हैं। देखिए दोनों में यही चल जाएगा। देखिए मैंने यहाँ पे सोल्डिंग कर रहा हूँ, देखिए सोल्डिंग करने के बाद में क्या है, यहाँ पे आपका शॉर्ट हुआ होगा तो इसको आपको डिस्कनेक्ट करना चाहिए या फिर दोबारा सोल्डिंग करके इसको डिस्कनेक्ट करें ताकि प्लस माइनस आपस में शॉर्ट ना हो। देख सकते हैं ऐसा ही आपको फ्रेश इसमें आपको देख लेना है कि हमारा यहाँ पे शॉर्ट हुआ है या नहीं हुआ है। देख सकते हैं इस तरह से, तभी जाके हमारा ये वर्क करेगा। देख सकते हैं इसका बटन को हम प्रेस करते हैं। देखिए ये है हमारा बटन, ये है हमारा बटन, इसको प्रेस करेंगे। देखिए ये बटन को हम प्रेस करते हैं फिर से, तो देखिए ये हमारा headlight जो है ये हमारा जल चुका है। देख सकते हैं, देखिए काफ़ी ज़्यादा रोशनी मिल रहा है। देखिए इस तरह से, जो कि बहुत ही लाजवाब है इसका रोशनी। देखिए इसको ऑफ कर दिए, ऑफ हो गया। दोबारा प्रेस किए, दोबारा जल गया। देखिए इस तरह से, तो इसको बंद कर दिए। देखिए इस तरह से ये बंद भी हो चुका है। देखिए इस तरह से। ऐसा ही आपको कनेक्शन में गड़बड़ी नहीं करना है। देखिए जिस जगह पे कनेक्शन जैसा माइनस को माइनस, प्लस पे प्लस पे इस तरह के आपको कनेक्शन करना है, जो कि गलती कभी मत करना। गलती करोगे तो अन्यथा आपका जो headlight का जो ये बल्ब है ये आपका ये दोबारा फ्यूज हो सकता है या ख़राब हो सकता है, या आपका बैटरी भी यहाँ पे अगर शॉर्ट कर देते हो तो आपका बैटरी भी जल सकता है शॉर्ट होके। इसलिए ऐसा गलती ना करें, ये बटन भी शॉर्ट हो सकता है, इसलिए कनेक्शन को आप दोबारा देख लीजिएगा इस तरह से। देखिए यही कनेक्शन आपको करना है। देखिए फिर से इसको मैं जला के दिखाता हूँ, तो देखिए ये जल गया है। देखिए ये जल गया है, जो कि बहुत ही अच्छा रोशनी मिलता है इसमें, कुछ भी दिक्कत नहीं है। देख सकते हैं जो हमने इसको चेंज करके दिखा दिया बहुत ही आसान तरीके से। देखिए इस तरह से। वीडियो पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक करना, और हमारे चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाना और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन पे सेट कर लेना, ताकि इस तरह का कंटेंट आपको जल्दी मिलते रहेगा। तो वीडियो पूरा देखने के लिए धन्यवाद।